जय माता दी भक्तजनों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। चलिए आज कथा श्रवण करते हैं श्री gargsanhita के माधुर्यखंड के चौदहवें अध्याय का। चौदहवें अध्याय में है कौरव सेना से पीड़ित रंगोजी गोप का कंस की सहायता से ब्रजमंडल की सीमा पर निवास तथा उसकी पुत्री रूप में जालंधरी गोपियों का प्राकट्य। श्री नारद जी कहते हैं, मिथिलेश्वर, अब जालंधर के अंतःपुर की स्त्रियों के गोपी रूप में जन्म लेने का वर्णन सुनो। महाराज, साथ ही उनके कर्मों को भी सुनो जो सदा ही मनुष्यों के पाप का नाश करने वाले हैं। राजन, सप्त नदी के किनारे रंगपतन नाम से प्रसिद्ध एक उत्तम नगर था जो सब प्रकार की संपदाओं से संपन्न तथा विशाल था। वह दो योजन विस्तृत गोलाकार नगर था। उस नगर का मालिक या पुराधीश रंगोजी नाम का एक गोप था जो महान बलवान था। वह पुत्र पौत्र आदि से संयुक्त तथा धन्य धान से समृद्धशाली था। हस्तिनापुर के स्वामी राजा धृतराष्ट्र को वह सदा एक करोड़ स्वर्ण मुद्राएं वार्षिक कर के रूप में दिया करता था। मिथिलेश्वर, एक समय वर्ष बीत जाने पर भी धन के मद से उन्मत्त गोप ने राजा को वार्षिक कर नहीं दिया। इतना ही नहीं, वो गोप नायक रंगोजी मिलने तक नहीं गया। तब धृतराष्ट्र के भेजे हुए दस हजार वीर जाकर उस गोप को बांधकर हस्तिनापुर में ले गए। कई वर्षों तक तो रंगोजी कारागार में बंधा पड़ा रहा। बांधे और पीटे जाने पर भी वह लोभी गोप डरा नहीं। उसने राजा धृतराष्ट्र को थोड़ा सा भी धन नहीं दिया। किसी समय गोपनायक रंगोजी उस महाभयंकर कारागार से भाग निकला तथा रातों रात रंगपुर में आ गया। तब पुनः उसे पकड़कर लाने के लिए धृतराष्ट्र की भेजी हुई शक्तिशाली बलवाहन से संपन्न तीन अक्षौहिणी सेना गई। वह गोप भी कवच धारण करके युद्धभूमि में बारंबार धनुष की टंकार फैलाता हुआ तीखी धार वाले चमकीले बाण समूहों की वर्षा करके धृतराष्ट्र की से सेना का सामना करने लगा। शत्रुओं ने उसके कवच और धनुष काट दिए और उसके स्वजनों का भी वध कर डाला। तब वह अपने पुर में आकर कुछ दिनों तक युद्ध चलाता रहा। अंत में अनाथ एवं भय से पीड़ित रंगोजी किसी शरणदाता या रक्षक की इच्छा करने लगा। उसके यादव राज कंस के पास अपना दूत भेजा। दूत मथुरा पहुंचकर राज दरबार में गया और उसके मस्तक झुकाकर दोनों हाथों की अंजलि बांधे उग्रसेन कुमार कंस को प्रणाम करके करुणा से आर्द्र वाणी में कहा, महाराज, रंगपतन में रंगोजी नाम की से प्रसिद्ध एक गोप है जो उस नगर के स्वामी तथा नीतिवेताओं में श्रेष्ठ है। शत्रुओं ने उनके नगर को चारों ओर से घेर लिया है। वे बड़ी चिंता में पड़ गए हैं और अनाथ होकर आपकी शरण में आए हैं। इस भूतल पर केवल आप ही दोनों ओर दुखियों की पीड़ा हरने वाले हैं। भौमासुर आदि वीर आपके गुण गाया करते हैं। आप महाबली हैं और देवता, असुर तथा उद्भट भूमिपालों को युद्ध में जीतकर देवराज इंद्र के समान अपनी राजधानी में विराजमान है। जैसे चकोर चंद्रमा को, कमलों का समुदाय सूर्य को, चातक शरद ऋतु के बादलों द्वारा बरसाए गए जलकणों को, भूख से व्याकुल मनुष्य अन्न को तथा प्यास से पीड़ित प्राणी पानी को ही याद करता है, उसी प्रकार रंगोजी गोप शत्रु के भय से आक्रांत हो केवल आपका स्मरण कर रहे हैं। नारद जी कहते हैं, राजन, दूत की यह बात सुनकर दीनवत्सल कंस ने करोड़ों दैत्यों की सेना के साथ वहां जाने का विचार किया। उसके हाथी के गंड स्थल पर गोमूत्र में धोले गए सिंदूर और कस्तूरी के द्वारा पत्र रचना की गई थी। वह हाथी विंध्याचल के समान ऊंचा था और उसके गंड स्थल से मद झर रहे थे। उसके पैरों में सांकलें थी। वह मेघ की गर्जना के समान जोर जोर से चिघाड़ता था। ऐसे कुवलयापीड नामक गजराज पर चढ़कर मदमत राजा कंस सहसा कवच आदि से सुसज्जित हो चाणूर, मुष्टिक आदि मल्लों तथा केशी, व्योमासुर तथा वृषासुर आदि दैत्य योद्धाओं के साथ रंगपतन की ओर प्रस्थित हुआ। वहां यादवों और कौरवों की सेनाओं में परस्पर बाणों, खड्गों और त्रिशूलों के प्रहार से घोर युद्ध हुआ। जब बाणों से सब ओर अंधकार सा छा गया, तब कंस एक विशाल गदा हाथ में लेकर कौरव सेना में उसी प्रकार घूमा जैसे वन में दवानल प्रविष्ट हुआ हो। जैसे इंद्र अपने व्रज से पर्वत को गिरा देते हैं, उसी प्रकार कंस ने अपनी व्रज सरीखी गदा को की मार से कितने ही कवचधारी वीरों को धराशायी कर दिया। उसने पैरों के आघात से रथों को रौंद डाला, एड़ियों से मार मार कर घोड़ों का कचूमर निकाल दिया। हाथी को हाथी से ही मारकर कितने ही गजों को उसके पांव पकड़कर उछाल दिया। महाबली कंस ने कितने ही हाथियों के कंधों अथवा कच्छ भागों को पकड़कर उन्हें हौदों और झूलों सहित बलपूर्वक घुमाते हुए आकाश में फेंक दिया। राजन, इस युद्ध भूमि में बलवान व्योमासुर हाथियों के सुंड दंड पकड़कर उन्हें चंचल घंटाओं सहित उछाल कर सामने फेंक देता था। दुष्ट दैत्य बलवान वृषासुर घोड़ों सहित रथों को अपने शिंगों पर उठाकर बारंबार घुमाता हुआ चारों दिशाओं में फेंकने लगा। राजेंद्र, बलवान दैत्यराज केशी ने बलपूर्वक अपने पिछले पैरों से बहुत जोरों से वीरों और अश्वों को इधर उधर धराशायी कर दिया। ऐसा भयंकर युद्ध देखकर कौरव सेना के शेष वीर भय से व्याकुल हो दसों दिशाओं में भाग गए। दैत्यराज वीर कंस विजय के उल्लास में नगाड़े बजवाता हुआ कुटुंब सहित रंगोजी गोप को अपने साथ ही मथुरा ले गया। अपनी सेना की पराजय का समाचार सुनकर कौरव क्रोध से मूर्छित हो उठे, परंतु वर्तमान समय को दैत्यों के अनुकूल देखकर वे सब के सब चुप रह गए। ब्रजमंडल की सीमा पर बहिर्षद नाम से प्रसिद्ध एक मनोहरपुर था, जिसे बलवान दैत्यराज कंस ने रंगोजी को दे दिया। गोपनायक रंगोजी वहीं निवास करने लगा। श्रीहरि के वरदान से जालंधर के अंतःपुर की स्त्रियां उसी गोप की पत्नियों के गर्भ से उत्पन्न हुई। रूप और यौवन से वशीभूत वशीभूत वे गोपंगनाएं दूसरे दूसरे गोपजनों को ब्याह दी गईं, परंतु वे जार भाव से भगवान श्री कृष्ण के प्रति प्रगाढ़ प्रेम करने लगी। वृंदावनेश्वर श्याम सुंदर ने चैत्र मास के महारास में उन सब के साथ पुण्यमय रमणीय वृंदावन के भीतर विहार किया। इस प्रकार श्रीगर्गसंहिता में माधुर्यखंड के अंतर्गत नारद बहुलाश्व संवाद में जालंधरी गोपियों का उपाख्यान नामक चौदहवां अध्याय पूरा हुआ। जय श्री कृष्ण, राधे राधे।